कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह की ही इंफॉर्मेटिव videos अपलोड करती रहती हूँ। तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के भी निशान पर क्लिक कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। आज मैं जिस टॉपिक पर बात करने वाली हूँ वो ये है कि अपने से बड़ी उम्र की औरत के साथ हम बिस्तरी कैसे करनी चाहिए जिससे मर्द और औरत दोनों को ही मज़ा आए। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। अगर औरत उम्र में ज़्यादा हो और मर्द की उम्र औरत की उम्र से कम हो तो उनको मुबाशरत यानी हम बिस्तरी कैसे करनी चाहिए जिससे दोनों एक ही वक्त में जिनसी तौर पर पूरा मज़ा ले सकें। बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किया है कि हमारी बीवी की जो उम्र है वो हमसे ज़्यादा है और जब हम अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करते हैं तो हम बिस्तरी के बाद हम कमज़ोरी महसूस करते हैं, थकावट का शिकार हो जाते हैं और हम बिस्तरी के बाद जिस्म में दर्द महसूस होता है। तो इसका कोई हल बताएं कि हम किस तरीके से अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करें जिससे जिस्म में थकावट महसूस ना हो और हम बीवी को भी खुश कर सकें। तो ऐसे लोगों को मैं बताना चाहूँगी कि हम बिस्तरी करते हुए किसी ऐसी जगह का इंतखाब करें जिस जगह पर बीवी लेट सके और मर्द खड़ा होकर हम बिस्तरी कर सके। जैसा कि आप अपनी बीवी को किसी मेज़ पर लटा दें और ख़ुद बीवी की टांगों के दरमियान खड़े हो जाएं, या फिर बीवी को बेड की एक साइड में लटा दें, बीवी के नीचे कोई तकिया वगैरह रख लें और बीवी की दोनों टांगों के दरमियान खड़े होकर हम बिस्तरी करें। इस तरीके से हम बिस्तरी करने से ना ही आपको कोई थकावट महसूस होगी और ना ही किसी किस्म का कोई नुकसान होगा। अगर आपकी बीवी की उम्र ज़्यादा है या बीवी मोटी है तो मर्द को कुर्सी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जैसा कि ऊपर बैठकर औरत के साथ हम बिस्तरी करना। ऐसे में अगर औरत का वज़न ज़्यादा हो तो फिर मर्द को थकावट महसूस होगी और हम बिस्तरी भी अच्छे तरीके से नहीं होगी और वो मर्द अपने आप को कमज़ोर महसूस करने लगेगा।
इसलिए अगर आपकी बीवी मोटी है या उम्र में ज़्यादा है तो हमेशा उसको लटाकर खुद खड़े होकर हम बिस्तरी करें, ना कि उसको अपने ऊपर बिठा कर हम बिस्तरी करें। अगर आप खड़े होकर हम बिस्तरी करेंगे तो ऐसे में औरत जल्दी डिस्चार्ज हो जाएगी और मर्द की सेहत पर भी किसी किस्म का कोई असर नहीं पड़ेगा। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के भी निशान को ज़रूर प्रेस कर लें।